नमस्कार साथियों, तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे जयंत चौधरी के बारे में। और जब उत्तर प्रदेश की राजनीति की बात हो तो जयंत चौधरी हों, अजीत चौधरी हों, इनका नाम हमेशा आता रहता है, क्योंकि आप देखेंगे कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इनकी पार्टी का काफ़ी दबदबा रहा है कुछ समय के लिए। लेकिन आपने देखा है कि 2014 का लोकसभा चुनाव हो, 2017 का विधानसभा चुनाव हो, या फिर आप देखिए कि 2019 का लोकसभा चुनाव हो, इनकी पार्टी को काफ़ी धक्का लगा और आप देखेंगे ये अपनी पार्टी अपनी सीट भी नहीं बचा पाए। समझ रहे हैं, 2014 का लोकसभा चुनाव भी हार गए, 2019 का ये लोकसभा चुनाव हारे। और आपने देखा है कि ये अजीत सिंह के बेटे हैं। कुछ समय पहले अजीत सिंह साहब की डेथ हो गई है, उनकी भी बायोग्राफी हम लोगों ने कवर की हुई थी। और इनकी पहचान एक और नाम से जुड़ी रहती है, चौधरी चरण सिंह के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, हमारे देश के प्रधानमंत्री भी रहे हैं, तो उनके पोते हैं, ठीक है। और एक बात आपको याद रखनी चाहिए, इन सब के बारे में जितने भी आपके प्रधानमंत्री हों, राष्ट्रपति हों, इनके बारे में आप लोगों को एक सामान्य जानकारी कम से कम मालूम होना चाहिए। इन सब की बायोग्राफी भी हम लोगों ने कवर की हुई है। तो जीवनी के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में सभी की बायोग्राफी डली हुई है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश को एक बार आप लोग देख लीजिए, उसके बाद हम लोग इनके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश राजनीति में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। आप देखेंगे ये है उत्तर प्रदेश, इसकी राजधानी है लखनऊ। और आप सभी जानते होंगे कि 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश को राज्य का दर्जा मिला। यहाँ अगर हम लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो 403 देखने को मिलेगी। विधान परिषद देखें बात करें तो 100 सीटें देखने को मिलेगी। लोकसभा की बात करें तो 80 सीटें देखने को मिलेगी। और राज्यसभा की बात आए तो 31 सीटें देखने को मिलेगी। यानी कि यहाँ सबसे ज़्यादा सीटें आपको देखने को मिलेगी, फिर चाहे लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, ठीक है। तो इसलिए भी आपका उत्तर प्रदेश महत्वपूर्ण हो जाता है। और आप समझते हैं कि उत्तर प्रदेश ने सबसे ज़्यादा प्रधानमंत्री दिए हुए हैं। अभी अपने वर्तमान प्रधानमंत्री की बात कर लीजिए, नरेंद्र मोदी, 2014 की लोकसभा में भी आपने देखा है कि गुजरात, माफ करिए, गुजरात से भी चुने थे और आपकी बनारस से भी चुने थे, लेकिन आपने देखा है दोनों सीटों से जीते थे। तो उन्होंने बनारस को बनाए रखा अपने पास और गुजरात में वडोदरा की सीट को छोड़ दिया था। उसके बाद देखा कि 2019 में लोकसभा चुनाव हुए तो आपने देखा फिर से बनारस से चुने गए, ठीक है। तो देखिए ये है जयंत चौधरी की पिक्चर, आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रही होगी।
अगर इनके पूरे नाम की बात करें तो आप सभी को मालूम है कि जयंत चौधरी इनका पूरा नाम है। इनकी जन्मतिथि की बात करें, इनका जन्म होता है 27 दिसंबर 1978 को, और कहाँ होता है? टेक्सास यूएसए में, संयुक्त राज्य अमेरिका में, क्योंकि आप जानते हैं कि इनके पिता वहां रहा करते थे। कहाँ? यूएसए में, ठीक है, नौकरी करते थे। उसके बाद आप देखेंगे इनके पिता की बात कर ही चुका हूं कि श्री अजीत सिंह इनके पिता हैं, और माता की बात करें तो श्रीमती राधिका सिंह इनकी माता का नाम है। और इनकी पत्नी की अगर हम बात करें तो श्रीमती चारू सिंह इनकी पत्नी है। इनकी दो बेटियां भी हैं, एक का नाम है साहिरा और दूसरी है इलेसा, ठीक है। और इनकी पार्टी का आप जानते हैं कि राष्ट्रीय लोकदल से जुड़े हुए हैं, रालोद या आरएलडी के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। और आप जानते हैं कि ये चौधरी चरण सिंह ने बनाई हुई थी, और आप सभी लोग जानते होंगे कि इसी पार्टी से मुलायम सिंह भी कुछ समय के लिए जुड़े रहे हैं। बाद में आपने देखा है कि मुलायम सिंह इस पार्टी को छोड़कर उन्होंने सपा बनाई हुई थी, ठीक है। अगर इनकी शिक्षा की अगर हम लोग बात करें तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के वेंकटेश्वर कॉलेज से बीकॉम इन्होंने की। उसके बाद London school of economics economics से पोस्ट ग्रेजुएट की, ठीक है। तो काफ़ी पढ़े लिखे भी हैं। और किसानों का नेता इनका, इन्हें किसानों का नेता भी माना जाता है। चौधरी चरण सिंह देख लीजिए, चौधरी अजीत सिंह देख लीजिए, इनकी पकड़ काफ़ी किसानों में भी बनी रही है। अब बात आती है इनकी राजनीतिक सफर की, तो आप देखेंगे 2009 में कृषि संबंधी समिति का सदस्य बनाया जाता है और नैतिकता संबंधी समिति नियुक्त किया जाता है इन्हें। यहाँ से इनकी राजनीतिक सफर शुरू होता है। फिर आप देखेंगे 2009 में मथुरा निर्वाचन क्षेत्र से पंद्रहवीं पंद्रहवीं लोकसभा के लिए चुने जाते हैं। कब? 2009 में। फिर आप देखेंगे 2012 में विधानसभा चुनाव में मांट से विधायक चुने गए थे, ठीक है। और उसके बाद आप देखते हैं कि 2014 में आपके लोकसभा चुनाव होते हैं और इसमें आप देखेंगे मथुरा सीट से भाजपा की हेमा मालिनी धर्मेंद्र से तीन लाख से अधिक मतों के अंतर से हार गए। यानी कि 2014 का भी लोकसभा चुनाव इन्होंने लड़ा, कहां से? मथुरा से, लेकिन ये भाजपा प्रत्याशी हेमा मालिनी से चुनाव हार जाते हैं। फिर आपने देखा है कि 2019 का चुनाव होता है लोकसभा का, और लोकसभा चुनाव में जयंत चौधरी बागपत से चुनाव लड़ते हैं लोकसभा का, सत्रहवीं लोकसभा का। लेकिन आप देखते हैं कि भाजपा के जो डॉक्टर सतपाल सिंह थे उन्होंने करीब तेईस हजार पाँच सौ वोट से इन्हें हरा दिया।
तो इनकी राजनीतिक, इन्होंने अभी राजनीति में मजे नहीं हुए हैं। आप देख रहे हैं कि अभी इनकी राजनीति एक तरह से आप कह सकते हैं कि शुरू हुई है। अब आने वाले टाइम में इन्हीं के हाथों में, आप जान रहे हैं, पार्टी सब का पूरी तरह से एक तरह से अध्यक्ष बन चुके हैं, क्योंकि पिता, इनके पिता की डेथ होने के बाद। तो आगे क्या होता है आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल इनकी इतनी ही राजनीतिक यात्रा है अभी, ठीक है। अब देखिए 2022 में आप देखेंगे आपके चुनाव भी हैं, विधानसभा चुनाव, उसके बाद आप देखेंगे लोकसभा चुनाव, तो ये मालूम चलता रहेगा, ठीक है।